नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. तवा हमारे किचन की सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। अगर तवा नहीं होगी तो भला हम गर्मा गर्म रोटियाँ कैसे बनाएंगे। आज हम आपको बताएंगे कि वास्तु के अनुसार तवे का कितना महत्व है और ज्योतिष में तवे का क्या स्थान है और कैसे किस तरीके से तवा को रखें, कैसे इस्तेमाल करें कि जीवन में परेशानियां कम आए, धन दौलत खुशहाली भरा रहे घर में, किस्मत के बंद दरवाजे खुल जाएं। तो चलिए सबसे पहले तो हम आपको बता दें, तवा और कढ़ाई ये दोनों ही चीज़ राहु से संबंध रखता है। अगर हम ज्योतिष की माने तो आप तवे को कैसे रखती हैं ये तो हम बताएंगे, लेकिन उसके पहले ये समझ लें, अपने किचन को हमेशा ही साफ सुथरा व्यवस्थित रखें और गंदे कढ़ाई और जली हुई, यानी कि कभी कभी क्या होता है, जली हुई कढ़ाई धो लिए यूज कर लिए, ऐसा मत कीजिएगा क्योंकि ये जीवन की परेशानियों को और बढ़ाते हैं। और जहाँ तक संभव हो गंदा तवा या गंदा कढ़ाई इस्तेमाल करने से बचिए, नहीं तो इसका प्रभाव सीधा आपके पति के पॉकेट पर पड़ता है, जेब पर पड़ता है। ऐसा vastushastra में कहा गया है, अगर आपका तवा या कढ़ाई गंदा रहेगा तो पति और बच्चों में नशे की प्रवृत्ति ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि राहु यहाँ पर कुपित हो जाता है और बुरा प्रभाव देने लगता है। इसलिए अपने किचन पर भी ध्यान देना है आपको। अब हम बताएंगे तवे और कढ़ाई को कैसे रखें और कैसे आप घर में होने वाली परेशानियों से बचे रहें। जब भी आपके घर में रोटियां बनती है, सुबह बने रात में बने, तो हमेशा ही याद रखिए कि तवा को जब भी आप यूज कीजिए साफ करने के बाद, और तवा जब गर्म हो जाए रोटियां उस पर डालने के पहले एक चुटकी नमक डाल लें तवे पर और पोंछकर उसे हटा दें और फिर आप रोटियां बनाना शुरू करें। सबसे पहला रोटी आप छोटा सा बनाइएगा, छोटा सा मतलब आपकी इच्छा, और इस रोटी को अलग हटा कर रख लीजिए। ये गाय का हिस्सा माना जाता है, कोई भी जानवर को आप दे सकते हैं, चिड़ियों को दे सकते हैं। ऐसा करने से क्या होता है, घर की नकारात्मक जो शक्तियां हैं वो दूर होती हैं और घर में खुशियां आती है। जब रोटियां बन जाए तब सबसे लास्ट में भी एक छोटी सी रोटी ज़रूर बनाइए, क्योंकि पिछला रोटी नहीं खाना चाहिए। कहते हैं अगर आपने पिछला रोटी खाई तो सही समय पर सही डिसीजन नहीं ले पाएंगे, बाद से समझ में आएगा यहाँ पर हमने गलती कर दी, ऐसा नहीं करना चाहिए। ये सभी चीज़ें आपके साथ होने लगती है, इसलिए पीछा पिछले वाला जो रोटी है उसे खाने से बचिए।
अब दूसरी बात हम करेंगे, जब आपके घर में तवा का यूज़ ना हो तब खुले स्थान पे मत रखें। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ओवन के नीचे डाल दिए, कहीं भी साइड में खड़ा करके रख दिए, टांग कर रख दीजिए, लेकिन तवे को ऐसे नहीं रखना चाहिए, ये भी बहुत बड़ा दोष होता है। इसलिए तवा को उल्टा करके भी नहीं रखना है, कढ़ाई भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। और तवा और कढ़ाई जहाँ भी आप खाना बनाते हैं ना, दाहिने तरफ रखिए। दूसरी बात, बहुत बार होता है कि खाना बन गया और चूल्हा पर ही सब सामान रखा हुआ है, तो ओवन पर कोई भी सामान मत रखिए, खाना बन जाए तो हटा दीजिए, क्योंकि ओवन पर आप बेमतलब के खाना चढ़ाए रखेंगे या खाली बर्तन रखेंगे तो चूल्हा पर आपके ओवन पर अतिरिक्त भार पड़ेगा, तो उससे भी आप बचना चाहिए आपको। कभी भी खाना बनने के बाद किसी भी चीज़ को ओवन पर मत रखिए। गर्म तवा में पानी मत डालिए, वो जो छन से आवाज़ करता है ना, ये आपके किस्मत की मुश्किलों को बढ़ाता है, आपके जीवन में मुश्किलें बढ़ाती हैं, इसलिए गर्म तवे पर पानी डालने से भी बचना चाहिए। कभी-कभी तवा को जब आप साफ करते हैं तब नींबू और एक चुटकी नमक के साथ रगड़िए, तवा चमकेगा भी और आपकी किस्मत को भी चमकाएगा। क्लीन जितना रहेगा तवा उतना ही अच्छा होता है। कभी अगर आपके घर में कढ़ाई या तवा जल भी जाए तो उसी किसी भी नुकीली चीज़ से खुरचे नहीं, बल्कि उसे पानी में भिगो दें। जब वो गल जाए तो आहिस्ता से चिपकी हुई चीज़ें हटा लें। तवा कढ़ाई को जूठन में कभी मत निकालें। भले ही आपके घर में मेड आते हों, आती हों, तो इसे आप साइड करके रखिए, उनसे कहिए पहले इसे साफ से मल कर हटा दे, सफाई करके फिर दूसरी चीज़ को वो सफाई करे। यानी इसकी पवित्रता को आपको बनाए रखनी है तवा और कढ़ाई की। इस बात का हमेशा ध्यान रखिए ताकि धन आने के रास्ते खुले रहें और जीवन में कभी भी परेशानी ना आए। ये तो बहुत सिंपल और आसान उपाय है। हमने आपको कहा कि कभी भी ये जो हमने आपको आगे और पीछे का रोटियां बताई, ये रोटी बहुत मायने रखती है। इन दोनों ही रोटी को किसी भी पशु पक्षी को खाने दे दीजिएगा। इस रोटी पीछे का रोटी तो खाना ही नहीं चाहिए, और थोड़ा सा इसी बहाने आप किसी के लिए निकाल तो रहे हैं खाना ना। और रात में हमेशा एक बात याद रखिए कि किचन को साफ करके ही रखिए। तवा हो, आपके यहाँ चकला बेलन है, होता क्या है ना, सुबह सुबह आपको, आप महिलाएं हैं, रात में आप पाँच मिनट मेहनत करती हैं, दस मिनट करती हैं, तो सुबह में आपको आधा घंटा फुर्सत मिल जाता है। क्यों? क्योंकि सुबह में ज़्यादा बिजी होती हैं आप, और रात में क्या होता है, आप दस मिनट वेट करके आप तमाम काम को करके फिर आप सोने जाइए। जितना ज़्यादा किचन को साफ़ सुथरा रखेंगे, क्योंकि रात में ऐसा कहा जाता है कि माँ लक्ष्मी सबके घर में भ्रमण करती हैं। किचन साफ सुथरा रहेगा, बर्तन धुले हुए रहेंगे, तो माँ लक्ष्मी ऐसे भी आप पर प्रसन्न रहेंगी।
जब भी खाना बनता है तो थोड़ा सा ही सही निकाल दिया कीजिए। अगर आसपास कहीं कोई गाय वगैरह है तो दे दें, और नहीं तो कम से कम चूल्हे के पास थोड़ा सा रख दें, यानी कि थोड़ा सा खाना निकाल कर ही खाना चाहिए। पहले ज़माने में लोग तो अग्नि को पूजन करते थे, अब ऐसा नहीं करते, पर कोई बात नहीं, जितना आपसे सपरे उतना ही करें, क्योंकि ज़्यादा तामझाम भी भगवान नहीं कहते हैं करने के लिए। तो आज हम तवा के बारे में बात कर रहे थे कि कैसे उसको रखना है ताकि जीवन में परेशानियाँ कम आए, और हमेशा ही इस पवित्रता का ध्यान रखिएगा, धीरे धीरे सब कुछ बेहतर होने लगेगा। हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। हर हर महादेव। धन्यवाद।